Hello everyone, welcome to my channel Hope you all are doing good, उमीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे तो आज हम एनॉटमी के बेसिक टर्म्स के बारे में बात करेंगे अकसर ऐसे वर्ड्स आते हैं, ऐसी टर्म्स आती हैं एनॉटमी में बोन्स वगेरा में हम पढ़ेंगे आगे जब तो कुछ ऐसे टर्म्स आते हैं, जो हम confused हो जाते हैं कि इसका मीनिंग क्या होता है तो let's understand कि उन टर्म्स का मतलब क्या होता है ताकि आगे हमको एनॉटमी का सबजेक्ट पढ़ने में कोई प्रॉब्लम ना हो तो वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहली टर्म है सुपीरियोर जिसका मतलब होता है अबव अनदर स्ट्रक्चर मतलब किसी एक स्ट्रक्चर के ऊपर ठीक है, अगर सुपीरियोर लिखा हो हो है कि दव, for example, the heart is superior to the stomach क्या बोल रहा है कि जो हाट है वो हमारे स्टमक के सुपीरियोर है मतलब स्टमक के ऊपर लोकेटेड है ठीक है, then the next term is inferior अगर कहीं inferior लिखा हुआ है उसका मतलब होता है कि नीचे का पार्ट ठीक है, the stomach is inferior to the heart स्टमक हमारे हाट के नीचे प्रेजेंट होता है then anterior या हम इसको ventral भी बोलते है इसका मतलब होता है towards the front of the body हमारे body का जो आगे का हिस्सा होता है for example the navel is anterior to the spine हमारे जो नाभी होती है वो हमारी आगे की तरफ में होती है और जो spine होती है read की हड़ी, वो हमारे body के पीछे होती है तो क्या बोलना चाहरा है यह कि the navel is anterior to the spine navel जो होता है हमारा वो anterior होता है मतलब आगे की side में होता है और जो spine हमारी रीड की अड़ी होती है वो पीछे होती है तो अगर आगे का कोई part है हमारी body का तो हम उसको anterior या ventral portion बोलेंगे then comes the posterior and the dorsal towards the back of the body body के जो पीछे का part होता है like the spine is posterior to the navel जो हमारी रीड की अड़ी होती है वो पीछे में आती है तो यह हमारा posterior या dorsal portion होता है then comes medial, medial का मतलब होता है towards the midline of the body the midline divides the body into equal right and left sides एकदम बीच से अगर हम अपनी body को divide करें तो हमारी body right half में और left half में divide हो जाएगी तो for example the nose is medial to the eyes अब जो हमारी नाक होती है वो हमारी आख के medial होती है medial मतलब body के center की तरफ, उसके midline की तरफ जो हमारी body की midline होती है बीच से जो हमारी body को हम जब divide करते हैं nose से एकदम हमारी जब body divide होती है तो हमारा midline होता है body का तो मतलब अगर कोई भी चीज हमारी body के midline की तरफ है तो वो हमारा medial चीज हो जाती है like the nose is medial to the eyes हमारी आखें जो होती है उसके medial में nose होती है then comes the lateral lateral means away from the midline of the body or towards the side of the body midline से दूर या फिर हमारे शरीर के जो side का part होता है like the ears are lateral to the nose ठीक है तो हमारे जो कान होते है वो नाक के lateral side में होते है ठीक है now the next term is ipsilateral ipsilateral का मतलब होता है on the same side of the body same side का मतलब क्या होता है कि like अगर कोई भी दो पार्ट है अगर वो हमारा left में ही है या कोई particular दो पार्ट है वो हमारे right में ही लाई कर रहे हैं तो उसको में ipsilateral बोलते हैं ठीक है for example the spleen and the descending colon are ipsilateral spleen भी हमारा left side में होता है और descending colon भी left side में होता है तो यह जो दोनों पार्ट होते है हमारी बोडी के यह ipsilateral है आपस में मतलब बोडी के same side में है left side में है then contralateral मतलब on opposite sides of the body ठीक है एक दूसरे के opposite होते हैं for example the ascending and the descending portions of the colon are contralateral जो descending colon होता है वो हमारा left side में होता है और ascending colon right side में होता है तो एक दूसरे के opposite होते हैं that is called contralateral intermediate का मतलब होता है दो structures के बीच का हिस्सा for example the knee is intermediate between the upper leg and the lower leg जो हमारा upper leg होता है और lower leg होता है उसके बीच में क्या आता है हमारे गुटना आता है नी आती है तो यह हमारा intermediate हो गया then comes proximal which means closer to the point of attachment of a limb जहां पे भी हमारा point of attachment है किसी चीज का उसके सबसे पास में जो चीज होगी उसको हम proximal बोलते है for example जो हमारा wrist है उसके proximal में हमारी elbow आती है ठीक है कोनी जो है वो हमारे wrist के proximal होती है then distal means farther from the point of attachment of a limb जहां पे point of attachment है उससे कोई अगर दूर में है कोई चीज तो उसको हम क्या बोलते है distal बोलते है for example जहां से हमारी knee attached है तो foot क्या होता है हमारा that is distal to the knee जो हमारे pair होते है वो घुटनों से हमारे क्या है दूर है मतलब जहां पे हमारा point of attachment है जो चीज जूड़ी हुई है जिस point से then superficial that is towards the surface of the body उपरी सतह पर जो चीज होती है उसको हम superficial बोलते है मतलब the skin is superficial to the muscle अब जो skin होती है वो हमारे superficially होती है एकदम उपर होती है body के ठीक है उपरी सतह होती है हमारी skin और muscle जो होती है वो skin के नीचे आती है then comes deep deep means away from the surface of the body ठीक है body के surface से दूर for example the skeleton is deep to the skin जो हमारा skeleton होती है हड़ियां होती है वो हमारे skin के नीचे आती है ठीक है यह हमारे enotomy की basic terms थी उमीद करती हूँ आप सब को अच्छा लगा होगा hope you all like the video अगर कोई भी confusion हो किसी भी subject से related आप मुझे comment section में पूछ सकते हो या if you want कि मैं कोई video बनाऊं particular topic पे तो आप मुझे भो भी बता सकते हो comment section में if you like the video please do like, share and subscribe my channel for more upcoming videos thank you